हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सरिता। मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। हम तीनों को गोलगप्पा बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगता है। तो फाइनली आज फिर से मैं गोलगप्पा बना रही हूँ घर पे और उसको हम डिनर में खाने वाले हैं। मैं अक्सर ऐसा ही करती हूँ, जब भी मैं गोलगप्पा बनाती हूँ डिनर के लिए ही मैं बना लेती हूँ और हम सब बहुत अच्छे से खा लेते हैं और डिनर हमारा उसी में ही हो जाता है और कुछ खाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो फिर चलिए आज फिर से गोलगप्पा बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गोलगप्पा के लिए हम लोग आलू मसाला बनाएंगे। इसके लिए मैंने प्याज को स्लाइस में काट के रखा है, हरी मिर्च को काट के रखा है और धनिए के पत्ते को बारीक काट के रखा है। आप चाहें तो फिर ज़्यादा स्पाइसी भी कर सकते हैं। यहाँ पे आलू और येलो मटर को मैंने अच्छे से उबाल के रखा है और ये जो येलो मटर होता है इसको हम ज़्यादा नहीं उबालेंगे। देखिए मैं इसको दिखा देती हूँ हम इसको किस तरह से उबाले हैं। देखिए ऐसा ही रहेगा तो फिर खाने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। मटर और पीनट्स तो आलू में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और खट्टा पानी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है हरी मिर्च और ये वाला अदरक है, खुशबू वाला अदरक, इसको आम अदरक भी बोलते हैं। और ये उपमा या फिर गोलगप्पे की जो पानी इसमें यूज होता है, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है। इसका थोड़ा सा आम जैसा ही फ्लेवर आता है। और मैंने यहाँ पे लिया है पुदीने के पत्ते और धनिए के पत्ते और यहाँ पे टमारिंड का पेस्ट मैंने लिया है। ये बहुत ही अच्छा है खट्टा पानी बनाने के लिए।
खट्टा पानी बनाने के लिए इस अदरक को मैंने काट लिया है और हरी मिर्च को भी बारीक तोड़ लिया है। उसके साथ ही हम डाल देंगे पुदीने की पत्ता और धनिया के पत्ता और साथ ही साथ हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना के हम तैयार करेंगे। ये देखिए हमारा एक बहुत अच्छा पेस्ट बन गया है। जिस कंटेनर में हम खट्टा पानी बनाएँगे उसी में मैंने डाल दिया है और इसमें अभी मैं टमारिंड का पेस्ट डाल रही हूँ। पेस्ट डाल के हम इसको अच्छे से मिलाएँगे, फिर इसमें और ज़्यादा पानी ऐड करेंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ अभी जलजीरा। ये वीडियो मेरा स्किप हो गया है, जबकि मैंने इसमें नमक और एक पिंच शुगर डाला था। तो जलजीरा डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अभी बनाएँगे आलू मसाला। आलू मसाला में मैंने डाल दिया है ब्लैक सॉल्ट, चिली पाउडर और हमारा कटी हुई हरी मिर्च, प्याज और धनिया के पत्ता। आधा कप के करीब खट्टा पानी मिला के मैंने इसको अच्छे से मैश करके आलू का मसाला मैंने बना लिया है। अभी हम बनाएँगे दही। दही वाला गुपचुप खाने के लिए मैंने यहाँ पे योगर्ट में थोड़ा सा पानी ऐड करके रखा है, तो इसमें मैं डाल रही हूँ पीसी हुई चीनी। मैं अक्सर केक बनाती हूँ, इसीलिए मेरे पास पीसी हुई चीनी हमेशा अवेलेबल रहती है। अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप नॉर्मल शुगर भी यूज कर सकते हैं, पर उसको मिलाने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए मेरे पास ये पीसी हुई चीनी था तो मैं इसको ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। साथ ही साथ हम डाल देंगे एक पिंच नमक। हमारा जो दही का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। चाट मसाला डालने के बाद इसको हम मिक्स करेंगे। एक चटपटा सा टेस्ट हमारा आएगा दही का। और दही वाला पानी पूरी तो बहुत ही अच्छा लगता है। अभी मैं इसमें डालने वाली हूँ लाल मिर्च का पाउडर। ये एक चटपटा तीखा सा टेस्ट आएगा। आप अपने हिसाब से ही तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। गोलगप्पा के साथ खाने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। ये है रेडीमेड गोलगप्पा। मैं अक्सर घर पे बनाती हूँ गोलगप्पा सूजी और मैदे से, पर उसमें मेहनत ज़्यादा लगता है। ऑब्वियसली मेहनत का फल मीठा होता है, इसलिए उसका टेस्ट तो ऑब्वियसली अच्छा रहता है। पर ये ये बनाने में बहुत ही आसान होता है ये, और ये बहुत अच्छी तरह से फूलता है। तो इसीलिए जब से मैं ये वाला यूज़ कर रही हूँ तब से वो वाला मैं घर पे बना नहीं रही हूँ, क्योंकि उसमें मेहनत ज़्यादा लगता है। पर इसका टेस्ट भी कुछ ख़राब नहीं है, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है।
तो फिर चलिए इसको फिर हम फ्राई करते हैं। यहाँ पे मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल हमको ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, हमको बस मतलब ऑयल बस थोड़ा सा ही गर्म हो, इतने में हमारा काम हो जाता है। तो फिर जैसे कि मेरा ऑयल थोड़ा सा हल्का सा गर्म हो जाएगा, फिर मैं इसमें डाल दूँगी गोलगप्पा, क्योंकि ज़्यादा गर्म तेल में हम डालते हैं तो फिर ये अच्छे से फूलता नहीं है। जितना बड़ा साइज फूलता है वो इतनी इतनी अच्छी तरह से वो फूलता नहीं है, इसीलिए हमें हल्की गर्म तेल में ही इसको फ्राई करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे कुछ गोलगप्पे को डाल दिया है। ये देखिए हमारा गोलगप्पा जो है कितनी अच्छी तरह से फूल चुका है। ये ये जितना साइज अभी हुआ है, जितना साइज का फूला हुआ है, अगर हम पूरे गरम तेल में डाल देंगे तो फिर ये इतनी अच्छी तरह से फूलता नहीं है। एक बार ये लो फ्लेम पे फूल जाए उसके बाद उसको कलर लाने के लिए आप उसको हाई कर सकते हैं। हम इसको पूरा गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई करेंगे। अगर हम ऐसे ही उसको निकाल देंगे प्लेट में तो ये जल्दी ही सॉफ्ट हो जाता है। तो फिर हमें तब तक इसको फ्राई करना है जब तक कि उसके ऊपर एक गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाए। ये देखिए मेरा ये थोड़ा थोड़ा करके कलर अभी चेंज हो रहा है। तो मैं इसको अभी एक प्लेट में निकाल दूंगी। आलू में डालने के लिए अभी मैं कुछ पीनट्स को फ्राई कर रही हूँ। आलू में पीनट्स बहुत ही अच्छा लगता है खाने के लिए। यहाँ पे देखिए हमारा गोलगप्पा खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये मेरा तीखा पानी के साथ मैं एक टेस्ट कर रही हूँ। वाह, बहुत ही अच्छा बना है। और ये मैं एक टेस्ट करने वाली हूँ दही वाला, ये भी बहुत अच्छा बना है। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो फिर मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.